नमस्कार फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको 10 ऐसे प्लांट्स बताने वाली हूँ जिन्हें आप सिर्फ पानी में ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बेस्ट मेथड बताऊंगी जिससे आप इन्हें पानी में अच्छी तरह से ग्रो कर सकें और इन्हें आने वाली प्रॉब्लम्स और उनके सल्यूशन भी बताऊंगी। चलिए शुरू करते हैं। इन प्लांट्स को मैं दो महीने से इकट्ठा कर रही हूँ। देखना चाहती हूँ कि धूप और पानी का इन पर क्या असर पड़ता है। शुरू करते हैं। ये आप मोर पंख, जिसे थूजा भी कहते हैं, इस प्लांट को मैंने 10-11 दिन पहले डाला था। आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से ग्रीन है, पर इसमें रूट्स नहीं आई हैं। इनमें कितना देर लगेगा मुझे नहीं पता। तो चलिए 10 उन प्लांट्स को देख लेते हैं जिनमें रूट्स अच्छी तरह से आ चुकी हैं। आप देख सकते हैं इनकी रूट्स आपस में किस तरह से उलझ गई हैं। चलिए मैं आपको इन्हें अलग करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ पर्सलेन का प्लांट। जी हाँ, पर्सलेन का प्लांट भी पानी में अच्छी तरह से चलता है क्योंकि यह हार्डी प्लांट होता है। आप देख सकते हैं इसके रूट्स किस तरह से पानी में अच्छे से आई हैं। कुछ दिनों पहले तक इसमें फूल भी आ रहे थे। जिस तरह से बारिश में मिट्टी में इसकी ग्रोथ अच्छे से होती है, उस तरह से पानी में भी इसकी ग्रोथ अच्छे से होती है। चलिए सेकंड प्लांट को देख लेते हैं, वंडरिंग ज्यू। आप देख सकते हैं ये भी पानी में अच्छी तरह से चल रहा है। इसकी लीव्स कुछ मुड़ गई हैं क्योंकि ये कई सारे प्लांट्स के साथ दबा हुआ था, पर आप देख सकते हैं इसकी रूट्स और स्टेम वगैरह सब अच्छे से हेल्दी है। मैं आपको बता दूं, इनमें से दो प्लांट को छोड़कर बाकी सभी को आप indoor भी अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। इन्हें ऐसी जगह रखें जहां इन्हें अच्छे से रोशनी मिले और हवा अच्छे से आती हो। आप देख सकते हैं इसमें कई सारे वंडरिंग ज्यू हैं और सभी अच्छी तरह से चल रहे हैं। थर्ड प्लांट पोर्टुलाका है, ये भी पानी में अच्छी तरह से चल रहा है। इसमें भी अभी फूल आ रहे थे। आप देख सकते हैं इसमें ग्रोथ भी हो रही है। पोर्टुलाका जिसे नाइन ओ क्लॉक भी कहते हैं, इसे और पर्सलेन को छोड़कर आप इन सभी आठ प्लांट को indoor भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों प्लांट्स को आपको छत पर ही ग्रो करना होगा क्योंकि इन्हें धूप की ज़रूरत होती है। रियो का प्लांट जो कि हमारा चौथा प्लांट है, ये मिट्टी और पानी दोनों में ही अच्छे से चलता है। हमारा पांचवा प्लांट स्नेक प्लांट है। आप देख सकते हैं ये भी पानी में अच्छी तरह से चल रहा है, इसमें ग्रोथ भी हो रही है। आप देख सकते हैं इसमें जो वाइट कलर की रूट्स दिख रही हैं वो बिल्कुल न्यू रूट्स हैं और जो रेड दिख रही हैं वो पुरानी हो चुकी हैं। आप स्नेक प्लांट की छोटी या बड़ी कोई सी भी वैरायटी पानी में इसी तरह से ग्रो कर सकते हैं। हमारा छठा प्लांट है money plant. इसके बारे में ज़्यादातर लोग जानते हैं कि ये पानी में अच्छी तरह से चलता है। ज़्यादातर लोगों के प्लांट्स पानी में अच्छी तरह से बढ़ते नहीं हैं। आगे मैं आपको बताऊंगी कि इनकी ग्रोथ पानी में कैसे अच्छे से हो सकती है। हमारा सातवां प्लांट है ड्रेसिना का प्लांट। आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ भी पानी में कितनी अच्छी तरह से हो रही है। ये भी पानी में अच्छे से चलता है। अगर आप इन प्लांट्स को अलग-अलग लगाते हैं तो इनकी ग्रोथ ज़्यादा अच्छी तरह से होगी। मैंने एक मग में इन सभी को भर दिया है, इसलिए इन्हें अच्छी तरह से धूप और हवा नहीं मिल रही है।
हमारा आठवां प्लांट है सिंगोनियम प्लांट। जिस तरह से मनी प्लांट की ग्रोथ पानी में अच्छे से होती है, वैसे सिंगोनियम की भी होती है। ये भी काफ़ी हार्डी प्लांट है। इनकी पत्तियाँ थोड़ी बड़ी होती हैं, इसलिए ये ज़्यादा खूबसूरत दिखती हैं। आज का हमारा नौवां प्लांट है पर्पल हार्ट। ये प्लांट तो बहुत ही अधिक हार्डी प्लांट है। इसका भी जितना हिस्सा पानी में डूबा रहता है, उन सभी पे रूट्स आ जाती हैं। आप देख सकते हैं। ये हमारा दसवां प्लांट है, डेविल्स बैकबोन। आप देख रहे हैं, ये भी पानी में कितनी अच्छी तरह से चल रहा है। ये सभी कटिंग्स पानी में अच्छी तरह से चलती रहें। इनके ज़रूरी tips मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। इससे पहले मैं आपको बताती हूँ कि हम इसे कंटेनर में कैसे लगाएंगे। आपको अपनी पसंद का कोई भी कंटेनर ले लेना है। मैंने मिठाई वाले कंटेनर को कलर करके लिया है। जिस तरह से मैं लगा रही हूँ, इसके लिए कंटेनर ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, इस तरह से कलरफुल होना चाहिए। इतने बड़े कंटेनर के लिए एक चम्मच मिट्टी और एक चम्मच कोई भी कॉम्पोस्ट आपको ले लेना है। इन्हें हम इस कंटेनर में डाल देंगे। इस समय लगाने के लिए मैंने ढेर सारे मनी प्लांट्स और वंडरिंग जू के कुछ स्टेम ले लिए हैं। मैंने इन दोनों को इसलिए चुना है कि पर्पल और ग्रीन का कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मिट्टी और कॉम्पोस्ट को हम कंटेनर में डाल देंगे। अगर आपका कंटेनर ज़्यादा बड़ा है तो आप इसकी मात्रा थोड़ी बढ़ा सकते हैं, पर ध्यान रहे कि इतना ही रहना चाहिए कि बिल्कुल तली में बैठा रहे। अब हम पानी को भर लेंगे। मैं इसमें मनी प्लांट लगाने वाली हूँ, इसलिए मैं इसमें ज़्यादा पानी डालूंगी। अगर आप इसमें और कोई प्लांट लगा रहे हैं तो पानी को थोड़ा कम रखें। चलिए इसमें मनी प्लांट को सेट कर लेते हैं। आप कई सारी ब्रांचेस को एक साथ लगाएं, इससे इनकी ग्रोथ भी जल्दी से होगी और ये ज़्यादा घना और सुंदर दिखेगा। चलिए ज़रूरी tips भी जान लेते हैं। अगर आप इन्हें पानी में इस तरह से ग्रो नहीं करना चाहते मिट्टी और कॉम्पोस्ट के साथ, तो आप इसमें आधा चम्मच एन पी के उन्नीस उन्नीस या फिर चार से पाँच दाने डी ए पी के डाल लें। इनमें से सिर्फ एक ही फर्टिलाइज़र आपको यूज़ करना है। सबसे ज़रूरी बात, किसी भी प्लांट की स्टेम को आपको छीलना नहीं है। जिस तरह से हम मिट्टी में लगाने से पहले इन्हें थोड़ा छील देते हैं, बिल्कुल भी आपको छीलना नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, आप किसी भी प्लांट की अच्छी ग्रोथ के लिए इसमें एन पी के, डी ए पी या कॉम्पोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने किसी भी कॉम्पोस्ट का इस्तेमाल नहीं किया है। मैं मिट्टी में हमेशा केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करने के लिए आपको मना करती हूँ। आप पानी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे स्प्रे भी कर लें। अगर आप इन्हें छत पे रख रहे हैं तो ऐसी जगह रखें जहां सुबह के तीन चार घंटे की ही धूप लगे।
पानी को हफ्ते दस दिनों में बदलते रहें। फर्टिलाइज़र को महीने में सिर्फ एक बार ही डालें, ज़्यादा फर्टिलाइज़र न डालें। एनपीके का इस्तेमाल जब भी करें, एनपीके उन्नीस उन्नीस लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक बात का ज़रूर ध्यान रखें, सभी cuttings को नोट से ही काटें और इनका नोट वाला हिस्सा पानी में ज़रूर डूबा रहे। video अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दें। Thank you friends.